नमस्कार, मेरा नाम है लव सिंह, आप देख रहे हैं INDIAN HORSES। काफी वक्त के बाद मुलाकात हो रही है आवाजों के साथ और एक नई तैयारी के साथ, जो एक नई तैयारी चल रही है आने वाली चेतक प्रतियोगिता की। इस वीडियो में हम आपको घुड़सवारी दिखाएंगे, घुड़सवार पोंगा यादव की तैयारी की, जो tuntun yadav बलिया के घोड़े को लेकर आने वाली चेतक प्रतियोगिता में उतर रहे हैं। उत्तर प्रदेश में चेतक प्रतियोगिताओं का क्रम शुरू हो गया है, साथ साथ में बिहार में भी। समय यह है कि आने वाला बरहमपुर मेला भी नजदीक है और क्षेत्रीय चेतक प्रतियोगिताएं इस समय जनवरी से जोरों शोरों पर होती हैं, तो उसी को लेकर यहाँ पर चेतक प्रतियोगिताएं चल रही हैं, जिसमें घुड़सवार पोंगा यादव एक और नए घोड़े के साथ उतरने वाले हैं। घोड़ा, इस घोड़े से कई बार उन्होंने चेतक प्रतियोगिताएं दो चार में लड़ी भी हैं, पर इस बार इसके ओनर बदले हैं और उन ओनर के नए ओनर के साथ इस घोड़े को लेकर फिर से मैदान में उतरने वाले हैं। देखते हैं कि इस बार इनकी तैयारी कितनी दिखती है फील्ड पर।
हाँ। हाँ तो थकल ना रहो रास्ता में।
बहुत स्लो खाली।
राउंड की रेस है और प्रैक्टिस चीरे पर है, तो इनकी तैयारी कितना रंग दिखाती है उन चक्करों की रेसों में, ये तो आने वाला समय और वो चेतक प्रतियोगिता ही बता पाएगी। हम आपको ये भी बता दें कि यहाँ पर आप देख रहे हैं घुड़सवार पोंगा यादव को, जो अपने घोड़े से चौताले की चाल पर लगातार प्रयास करते हुए अच्छी कदमबाजी, अच्छी रफ्तार देने का प्रयास करते हुए हर एक पैरों को संभालते हुए यहाँ पर प्रयास चल रहा है कि किस प्रकार से घोड़ा बेहतर अपना प्रदर्शन करे। अब देखना यह है कि पीछे के समय में जिस प्रकार से इन चेतक प्रतियोगिताओं में इनका प्रदर्शन रहा है, उन प्रदर्शनों को इस घोड़े से दोहरा पाते हैं या इनकी तैयारी बीच में जैसे कि हम कई सालों से देख रहे हैं वैसी ही आधी अधूरी ही दिखती है।
हटो सामने से, कहाँ से आ गए? लालू भैया, लालू भैया, लालू भैया, लालू भैया। हाँ तो फोन पे बिगड़ल थोड़े, फोन पे ऐसा चलत रही तो। ना कुछ नहीं, कुछ नहीं, कोई दिक्कत नहीं है।
अपनी फिल्म में ये पूरी तरह से अपना किरदार निभाते हैं या अधूरी फिल्मों की तरह ही इस बार भी खेल को दिखाते हैं, ये तो आने वाला समय और वक्त ही बताएगा। आपने भी कई सारी चेतक प्रतियोगिताएं देखी होंगी जिसमें इनके प्रदर्शन को आपने देखा होगा। कई सारे लोग बहुत कुछ लिखते भी हैं। आप भी अगर इनकी इस चेतक प्रतियोगिता की तैयारी से पहले कुछ लिखना चाहते हो तो लिख सकते हैं। कुछ सुझाव हो सकता है, कुछ तैयारियों को लेकर और प्रदर्शन को लेकर बातें हो सकती हैं, दोनों चीजें हैं।
फोन पे चालू करके देख लो, ऐसा चलत है दिक्कत ना।
कुछ और घोड़ों की तैयारियां अगर मिल जाती है तो साथ ही साथ हम उनको भी आपको दिखाएंगे। ये उत्तर प्रदेश बिहार में गाजीपुर में चेतक प्रतियोगिता होने वाली है, तो देखते हैं कि उसमें प्रदर्शन कैसा होता है।
टहलावत रहो हमें धीरे धीरे ओहिमे एक एक चढ़ जा, कूद जा, माता नहीं, कूद के चढ़ जा।
लड़ाई काफी लगी हुई है। कहते हैं कि जंग में तैयार होकर ही उतरना चाहिए। आधी अधूरी तैयारी जंग को हारने के बराबर या पहले ही हार मान लेने के बराबर होती है। तो इस बार कौन कितनी तैयारी करके आता है और किस प्रकार से अपना प्रदर्शन फील्ड में दिखाता है, ये तो समय बताएगा और हम आपको उसी दिन दिखा पाएंगे। अभी हम दिखा रहे हैं रेस की तैयारी, फाइनल पिक्चर या फाइनल दृश्य तो उस दिन ही हम आपको बताएंगे और दिखाएंगे कि किस प्रकार से तैयारी हुई, किन घोड़ों में अच्छी टक्कर हुई। तो देखते हैं और आगे दिखाते हैं आपको। तब तक हमारे साथ देखते रहिए इन तैयारियों की वीडियो को। आगे और कुछ घोड़े आए हैं, अगर उनकी भी कुछ पिक्चर बन पाती है और हम आपके सामने ला पाते हैं तो जरूर दिखाएंगे। वैसे इस घोड़े पर घुड़सवार पोंगा यादव को आपने कहाँ कहाँ देखा है, इनकी तैयारियों से कितनी उम्मीदें हैं, जरा लिखिएगा। आगे कौन कौन से घोड़े आ रहे हैं, अगर हम वहाँ पहुँचते हैं तो दिखाते हैं कि इस बार ये टक्कर कितनी खूबसूरत होती है, कहाँ कहाँ के घोड़े आएंगे लड़ने के लिए, ये भी दिखाने का प्रयास किया जाएगा। आगे बरमपुर का मेला भी आ रहा है जो बिहार में लग रहा है। साथ ही साथ मैं ये भी बता दूं कि अगर कुछ लोग ऐसे हैं जिनको काम की आवश्यकता है, जो घोड़ों पर काम करना चाहते हैं या नौकरी की तलाश, सीधे शब्दों में अगर कह दिया जाए तो अगर वैसे कुछ लोग तलाश में हैं तो वो हमारे पास दिए हुए नंबर पर फोन करके और जानकारी उपलब्ध करा सकते पा सकते हैं, क्योंकि कई सारे घोड़े मालिकों के पास इस समय लड़कों की कमी है। अगर वो लोग वहां जाकर अच्छे खासे पेमेंट पर काम करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। वैसे लोग मुझे दिए हुए नंबर पर संपर्क करें, केवल जो इच्छुक हों काम के लिए वही फोन करेंगे। साथ ही साथ उनको काम भी मिलेगा, रहने और खाने की व्यवस्थाएं भी मिलेंगी। तो आप घोड़ों का अगर काम जानते हैं, घोड़ों को तैयार करना और मालिश करना, इन चीज़ों की अगर आपको जानकारी है तो दिए हुए नंबर पर एक बार जरूर संपर्क करें। आपको बेहतर जगह दिलाने का हमारा प्रयास जरूर रहेगा। वीडियो में बने रहें और घुड़सवार पोंगा यादव की घुड़सवारी देखते रहें और बताएं कि क्या लगता है कि तैयारी पूरी है या पीछे के कई सालों की तरह यूं ही अधूरी है। वीडियो में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।